सामान्य knowledge की इस क्लास में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो history of Indian railway, general science, economics से रिलेटेड होंगे। हालांकि ये क्लास मुझे आपको संडे को प्रोवाइड करनी थी बस, लेकिन किसी कारणवश ऐसा नहीं हो पाया, इसके लिए I am sorry. मैं कोशिश करूँगी कि ऐसा दोबारा ना हो। तो चलिए फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हावड़ा से रानीगंज के मध्य प्रथम रेलगाड़ी 1 फरवरी 1855 को चलाई गई, तो इसमें लगे भाप इंजन का क्या नाम था? The first train between Howrah and Raniganj was run on first February 1855. What was the name of the steam engine fitted in it? इसके ऑप्शंस हैं लेडी कर्जन, फेरी क्वीन, इंद्रप्रस्थ और सिंधु। तो इसका राइट आंसर है Fairy Queen. Question number second है, 18 अप्रैल सन 1853 को पहली उपनगरीय रेल चलाई गई, तो यह किस गेज पर चलाई गई? तो the first suburban train was run on eighteen of April 1853, on which gauge it was run? तो इसके ऑप्शंस हैं broad gauge, metre gauge, narrow gauge and option D है option A and C both. तो इसका राइट आंसर है broad gauge, option A. Question number third है, सेंट्रल इंडिया रेलवे की स्थापना सन 1855 में कहाँ की गई? Where was the Central India Railway established in 1855? इसके ऑप्शंस हैं सूरत, मुंबई, बड़ौदा और सभी। तो इसका राइट आंसर है option number A, Surat. Question number four है, उत्तर रेलवे का प्रथम रेल मार्ग किन के बीच खोला गया? The first railway route of the Northern Railway was open between. तो इसके ऑप्शंस हैं इलाहाबाद से कानपुर, ऑप्शन बी है कानपुर से लखनऊ, ऑप्शन सी है इलाहाबाद से लखनऊ एंड ऑप्शन डी है इलाहाबाद से बनारस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इलाहाबाद से कानपुर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, ईस्टर्न बंगाल रेलवे तथा ग्रेट साउथ रेलवे की स्थापना कब की गई? When were the Eastern Bengal Railway and the Great Southern Railway established? इसके ऑप्शंस हैं 1858, 1888, 1890 एंड 1853। तो इसका राइट आंसर है option number A, 1858। Question number six है, किस रेलवे जोन का प्रारंभ 15 मई 1861 को हुआ था? Which railway zone was started on fifteenth May 1861? इसके ऑप्शंस हैं Eastern Bengal Railway, option B है Great South Railway, option C है North Western Railway and option D है ए एंड बी दोनों। तो इसका राइट आंसर है option number C, North Western Railway.
क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, सन 1862 में प्रथम रेल कारखाने की स्थापना कहाँ की गई? Where was the first railway factory established in 1862? तो इसके ऑप्शंस हैं माधेपुर, ऑप्शन बी है जमालपुर, ऑप्शन सी है बनारस एंड ऑप्शन डी है कपूरथला। तो इसका राइट आंसर है option number B Jamalpur. Question number eighth है, भारत में भाप इंजन किस वर्ष बनना शुरू हुए थे? In which year steam locomotive were made in India? जिसके ऑप्शंस हैं 1865, 1856, 1858 और लास्ट है 1862। तो इसका राइट आंसर है option A 1865। Question number nine है, जमालपुर कारखाने में बने पहले भाप इंजन का क्या नाम है? तो what was the name of the first steam engine made in Jamalpur factory? जिसके ऑप्शंस हैं Indraprastha, Express, Sultan, Fairy Queen. जिसका राइट आंसर है option number B Express. Question number tenth है, प्रथम श्रेणी के डिब्बों को वातानुकूलित कब बनाया गया? When were first class coaches made air conditioned? इसके ऑप्शंस हैं 1865, 1870, 1872, 1869। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1872। को, क्वेश्चन नंबर है eleventh, Kolkata tramway company limited ने किस वर्ष पहली ट्राम चलाई? In which year the first tram was run in Kolkata tramway company limited? जिसके ऑप्शंस हैं 24 फरवरी 1873, 24 फरवरी 1822, 24 फरवरी 1837, 24 फरवरी 1870। तो इसका राइट आंसर है option number A 1873। Question number twelfth है, पहली ट्राम किनके बीच चलाई गई? The first tram run between. तो इसका ऑप्शन है सियालदाह से पश्चिमी घाट, सियालदाह से अर्मेनियम घाट, ऑप्शन सी है अर्मेनियम घाट से सियालदाह, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सियालदाह से अर्मेनियम घाट। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, the bodies of penguin are dash and their feet have webs making them good swimmers. Penguin के शरीर में क्या होते और उनके पैरों में जाले होते तो उन्हें अच्छे तैराक बनाते। तो उसके ऑप्शन हैं हैवी, ऑप्शन बी है फिदरी, ऑप्शन सी है स्ट्रीमलाइंड एंड ऑप्शन डी है ऑयली। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी स्ट्रीमलाइंड।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है cuttle fish belongs to phylum. Cuttle fish किस फाइलम से संबंधित है? इसके ऑप्शन है मैक्सिला, मोलस्का, एनालिडा, पीसेस। इसका राइट ऑप्शन है option number B Mollusca. Question number fifteen है Maine Coon, Ragdoll and Somali are the breeds of. Maine Coon, Ragdoll और सोमाली किसकी नस्लें हैं? इसके ऑप्शंस हैं हॉर्स, घोड़ा, कैट, बिल्ली, डॉग, कुत्ता, एलिफेंट, हाथी। इसका राइट आंसर है option number B cat. Question number sixteen है dash is a monocot plant. एक बीजपत्री पौधा है। जिसके ऑप्शंस हैं कैरेट, गाजर, ऑप्शन बी है डेजी एंड ऑप्शन सी है गार्लिक मतलब लहसुन और ऑप्शन डी है रोज़, गुलाब। तो इसका राइट आंसर है option number option number C garlic. Question number seventeen है who was become the twenty fourth chief election commission of India. Bharat के चौबीसवें मुख्य चुनाव आयोग कौन बने थे? तो इसके ऑप्शन हैं राजीव महर्षि, सुनील अरोरा, सुशील चंद्रा और लास्ट है अशोक लवासा। तो इसका राइट आंसर है option number C Sushil Chandra. Question number eighteen है which of the following minister is responsible for organising the Republic Day parade. निम्नलिखित में से कौन सा मंत्री गणतंत्र दिवस परेड के आयोजन के लिए जिम्मेदार होता है? इसके ऑप्शन हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, गृह मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, रक्षा मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, विदेश मंत्रालय। तो इसके राइट आंसर है option number B ministry of defence, रक्षा मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है the term marketing mix describe the शब्द विपणन मिश्र वर्णन करता है। तो किसका वर्णन करता है? तो इसके ऑप्शन है a series of business decision that aid in selling a product, व्यवसायिक निर्णय की एक श्रृंखला जो किसी उत्पाद को बेचने में सहायता करती है। ऑप्शन बी है a blending of four strategic element to satisfy specific target markets, विशिष्ट लक्षित बाजारों को संतुष्ट करने के लिए चार रणनीतिक तत्वों का सम्मिश्रण। ऑप्शन सी है A and B both and option D है नन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर है option number B a blending of four strategic element to satisfy specific target markets. Question number twentieth है which of the following minister has launched the tribal TB initiative in pursuit of TB Mukt Bharat. निम्नलिखित में से किस मंत्री ने टीबी मुक्त भारत की खोज में आदिवासी टीबी पहल शुरुआत की है? ऑप्शन ए है डॉक्टर हर्षवर्धन, ऑप्शन बी है अर्जुन मुंडा, ऑप्शन सी है Rajiv Kumar and option D है हरदीप सिंह पुरी। तो इसका राइट आंसर है option number A doctor Harshvardhan.
क्वेश्चन नंबर 21 है, animal of which phylum है जॉइंटेड लेग? किस, जिस जंतु के संयुक्त पैर होते हैं वो किस फाइलम से बिलोंग करते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं Mollusca, Nematoda, Arthropoda and Protista. तो इसका राइट आंसर है option number C Arthropoda. Question number 22 है, which of the following has the largest brain in proportion to its body size? निम्नलिखित में से किसके शरीर के आकार के अनुपात में सबसे बड़ा मस्तिष्क है? जिसके ऑप्शंस हैं चींटी, एंट, ऑप्शन बी है घोड़ा, हॉर्स, ऑप्शन सी है डॉल्फिन एंड ऑप्शन सी है सॉरी ऑप्शन डी है हमिंग बर्ड। इसका राइट आंसर है option number C dolphin. Question number 23 है, Whittaker classified organism into how many kingdom? Whittaker ने जीवों को कितने जगत में वर्गीकृत किया है? जिसके ऑप्शन हैं option A 2, option B 4, option C 3 and option D 5। इसका राइट आंसर है option number D 5 kingdom. Question number 24 है, which of the following is an egg laying mammals? तो निम्नलिखित में से कौन अंडा देने वाला स्तनपायी है? तो इसके ऑप्शंस हैं मोनगोस, नेवला, ऑप्शन बी है प्लेटिपस, ऑप्शन सी है वेल एंड ऑप्शन डी है मोल मतलब तिल। तो इसका राइट आंसर है option number B platypus. Question number 25 है, bacilli are bacteria which are, bacilli bacteria है जो आ, किस शेप की होती है? कॉमा शेप्ड की, अल्प विराम के आकार की, रॉड शेप्ड रॉड के आकार की, स्पाइरल कुंडली टाइप की एंड स्फेरिकल गोलाकार टाइप की। तो इसका राइट आंसर है option number option number B rod के आकार की, rod shaped. Question number 26 है, during the union budget 2021 to 2022 the finance minister announce India's national rail plans to bring future ready railway system by. केंद्रीय बजट 2021-2022 के दौरान वित्त मंत्री ने भविष्य के लिए रेलवे प्रणाली लाने के लिए भारत की राष्ट्रीय रेल योजना की घोषणा की है। तो इसके ऑप्शन है 2025, 2022, 2030 एंड 2024। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2030, 2030। क्वेश्चन नंबर 27 है, recently ministry of education launched Sarthak, it is a. हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने सार्थक लॉन्च किया है, तो यह क्या है? जिसके ऑप्शन है यह एक वेब पोर्टल है, मोबाइल एप्लीकेशन है, इम्प्लीमेंटेशन प्लान है या फिर एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यह एक इम्प्लीमेंटेशन प्लान है।
Question number A twenty eight है, which of the following will be the most probable impact of devaluation of currency. निम्नलिखित में से कौन मुद्रा के अवमूल्यन का सबसे संभावित प्रभाव होगा? जिसके ऑप्शन हैं increase in the imports, increase in the exports, increase import and export, option D है नन ऑफ द अबव। इसका राइट आंसर है राइट आंसर है option number B, increase in exports, मतलब कि एक्सपोर्ट uh, क्या निर्यात में बढ़ोतरी। क्वेश्चन नंबर 29 है, the market system in which there are only two buyers facing a large number of sellers called. बाजार प्रणाली जिसमें केवल दो खरीदार बड़ी संख्या में विक्रेताओं का सामना करते हैं क्या कहलाते हैं? जिनके ऑप्शन हैं मोनोप्सनी, ऑप्शन बी है डुओप्सनी, ऑप्शन सी है ड्यूओपॉली एंड ऑप्शन डी है ओलिगोपॉली। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी डुओप्सनी। खरीदार कौन है और विक्रेता कौन है ये जानने के लिए बस आपको इतना ध्यान रखना कि जिसमें मोनोप्सनी यानी ये S O N Y सोनी लगा है, इसका मतलब होता है खरीदार, और पॉली जिसमें लगा हुआ होता है विक्रेता, बेचने वाला। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, what is ADA marketing communication standard for. तो एडा मार्केटिंग कम्युनिकेशन में क्या है? तो इसके ऑप्शंस हैं, मतलब इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। तो इसके ऑप्शंस फर्स्ट हैं attractive information development application, option B है attention information development action, option C है attention interest desire action, option D है awareness interest desire and apply. तो इसका राइट आंसर है option number C, A for attention, I for interest, D for desire and A for action. Question number thirty one है, what is Google's paid advertising programme called. Google के सशुल्क विज्ञापन कार्यक्रम को क्या कहा जाता है? इसके ऑप्शन है Google search engine, Google Pay, Google ads and Google analytics. तो इसका राइट आंसर है option number C, Google ads. Question number thirty two है, inclusive growth in India can be achieved. Bharat में समावेशी विकास हासिल किया जा सकता है। तो इसके ऑप्शन है progressive tax, regressive tax, proportional tax या फिर सभी टैक्सेस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर प्रोग्रेसिव टैक्स, जिसका मतलब होता है कि जिसकी जितनी ज़्यादा इनकम होगी उस पर उतना ही ज़्यादा टैक्स रेट होगा, जो प्रोग्रेसिव टैक्स को दर्शाता है। फिलहाल आज इतनी क्वेश्चन है, I know number of questions कम है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए। और तब तक के लिए thank you for watching and keep watching. और ऐसे ही रेगुलर क्लासेस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.